तो स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्व चनल में और मैं सिखाऊंगा आपको कि इस मसीन को कैसे खुलना है फॉर्स स्टेप क्या है जैसा कि आप देख सकते हैं आउड़ोर हमारा स्टार्ट हो चुका है और यहां बहुत बढ़िये तरीका से कुलिंग कर रहा है दुनों पाइप चिल्ड हो गया है तो सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या है यहां परिग्यास ब्लॉग करना तो शुरू करते हैं वीडियो को देखें गाइस सबसे पहले इस वाले शक्कन को हमें सलाइरीन से खोल लेना है तो सिंपली गाइस मैंने पतले वाले को खोल लिया है और इस प्रकार हम एलेनकी के सहायता से इसको लॉक कर देंगे तो सिंपली गाइस देखिए मैंने इसको लॉक कर दिया है और सिंपली गाइस इसको खोल लेता हूं दोनों को पहले क्षोल के रखेगा ठीके गाइस तो देखिए पतले वाले में थोड़ा बरफ आने लगे हैं और गैस बेक होना इस्टार्ट हो चुका है तो सिंपली पता करना है कि पुरी तरह से टेक हो गया है कि नहीं कि कॉल कर अभी मत बुद्रू को सिंप्ली गाइज मुटा वेले को हम बंद करके तो गई दूनों नॉर्मल यब हो जागा तो हम बंद कर देंगे आलो है ओलो बहुता बंद कर दे जए देगे रेक यह ड़िए तो वाई इस तरह हमारा लॉक हो चुगा गेसी अब तुरंथ अब इस पाई को खोल देना है बहुत जाद है यहां पक्का गरम है गाई सामने गंगा नदी है देख सकते हैं आप लोग और यहां हम लोग गेस लॉक कर चुके हैं सम्क्रिक आप देख सकते हैं जाक हो चुका है और यहां का आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा आप कणिशन बॉक्स खोलेंगे और इसका कनिक्सन हम निखालेंगे तो simply guys हम आप connection box को खोल लेंगे और इसके बाद दखिया आप पाइप को खोल लिया है मैंने तो simply इसको खोलने के बाद हम आपडो को प्रेक कर देंगे यह हमारा copper pipe indoor भी मैंने खोल दिया है सामने में गंगा नदी का नजारा आप भी देख लिजिए यह गंगा नदी है बहुत बड़ा सामने में केंट है यह आर्मी केंट सो गाइस यह गंगा नदी यहां का तो गाइस गंगा नदी देखते हैं बाद में चलते हैं अब इंडोर को खोल दिया मैंने इंडोर को मैं दि दिखाता हूँ आपको यहां बिल्कुल अच्छी तरह से पैक हो रहा है और मैं दोप में इंडोर रखा हूं सुपने को लिए ताकि उसमें जो पानी है निकल जाए गड़ जाए यहां देख सकते हैं आप लोग पानी निकल लिया है यह ट्रांसपोर्ट हो रहा है दूसरे बंगलोर में शो गाइज कहा है दो भी अजया है यह टो है